नरेंद्र मोजी जिन्दोबाद बारात मता की बारात मता की मित्रो वा सुभगणी जिसका की बहुत देर से आप सब लोग पृतिच्छा कर रहे थे इस जिले की महान जनता और सुल्तान पूर जनपत की महान जनता भारती जनता पहटी के कार करता जिस छण का इंतजार कर रहे थे वह च्छाड़ा आ चुका है और स्रद्दे मोदी जी हमारे बीच में है मैं जो है कि बहुत समय नहीं लूँगा बादा नहीं बनूँगा मैं यता सिग्र यहां की लोकसवा सांसत और जो अमेठी जनपद और इस पुर्वांचल की आवाज को दिल्ली में भुलंद करती है मानि मोदी जी के काबिनेट में मंत्री ऐसे मानिया स्रीमत्यूस्वनेट से मैं निवेदन करता हूँ कि उनका मानिय प्रधान मंत्री जी का स्वागत करें अंग बस्तरम देखर के स्वागत करें मैं सुल्टान पुर जनपत और अमेठी जनपत के माननी जिला धक्ष स्रीमान दुरगेश तरपाथी जी स्रीमान आरे बर्माजी से भी निवेदन करता हूँ कि ओ लोग हनुमान जी के प्रसाथ स्वरूप पुरसार्थ का प्रतीक गदा भेट करके स्वागत करें स्रीमान दुरगेश तरपाथी जी स्रीमान आरे बर्माजी मित्रो अब हम से लोगों के नेता यहां पधार चुके हैं पूरी दुनिया जब कोई समस्या आती है पूरे बिश्व में तो पूरे दुनिया का ने थित्व पूरे दुनिया की जनता जिनके वार देखती है ऐसे मा स् haben की कि महानजंदा को अपना प्रदान करने का मित्रो एक गल्ती हुई है स्वागत भासन भी होना है तो मेरी गल्ती है स्रीमती स्मृति रानी जtu से निवेदन है कि वो जो है कि स्वागत करेंगी अपने निता मान्नी मोधी जिका बोलो भारत मात्ता की आज अमेठी का ये गौरव है कि वो गरीब मा का लाल जो साल दो हजार चौदा में इसी पुण्य भूमी पर पधार के आपकस ने आपका अशिर्वाद प्राप्त कर भारत के यशस्वी प्रधान सेवक बने उसी पुण्य धर्ती पर एक बार फिर शद्दे नरेंद्र भाई मोदी का आज पधार पन हुआ है नरेंद्र भाई ये वो मैदान है जिसने साल दो हजार चौदा में विश्व के लिए जैगहोश किया था एक स्वर में हिंदुस्तान को बताया था कि अमेठी है तैयार अब की बार मोदी सरकार ये वही जनता है जिसने साल दो हजार उन्नीस में एक एतिहासिक घोशना दोहराई और फिर नरेंद्र मोदी जी के नेतित्व की सरकार बनने के बाद आज ये करमट नहीं जनता एक नए संकल्प के साथ आपके सम्मुक प्रस्तुत हुई है इस बार ये जनता घोशित करती है कि अमेठी है तैयार अब की बार मोदी योगी सरकार इस मंच पर आज प्रधान मंत्री जी का स्वागत करते हुए मैं अपने शब्दों से जोड़ूंगी अमेठी के हर उस नागरिक को जिनको प्रधान मंत्री जी ने स्वयम साल 2014 और उन्नीस में बचन दिया था प्रधान मंत्री जी ने इसी इस ने ही जंता से करबध निवेधन किया था कि वर्षों वर्ष आपको एक परिवार ने इस पुन्य धर्टी पर छला है एक बार कमल के निशान पर विश्वास करें एक बार कमल के निशान को अपना कर सेवा का मौका दें और हम पात सालों में वो कार्यकर दिखाएंगे जो गांदी खांदान इस छेत्र में पचास साल नहीं कर पाया आज अमेठी की दीदी होने के नाते मैं माननिय प्रधान मंत्री जी का रिदे से आभार व्यक्त करती हूं कि एक तरफ तीस साल से अमेठी का लंबित बाइपास आपके आशिरवाद से बन पाया दूसरी ओर चालीस साल से मेडिकल कॉलेज बनाने का छलावा जो कॉंग्रेस पार्टी करती आई आपने उनके छलावे का अंत कर विकास को नए स्वरूप में परिभाशित कर ना सिर्फ मेडिकल कॉलेज की स्थापना करके अमेठी को धन्य किया बलकि साती ही तिलोई जगदिशपूर गौरी गंज में स्वास्ति की व्यवस्थाओं को और भी सुद्रड किया प्रधान मंत्री जी के आशिर्वात से इन पाच वर्षों में अमेठी में पंद्रा अरब रुपईये का काम भारतिय जन्ता पाटी की सरकारें कर पाई हैं प्रधान मंत्री जी के आदेश अनुसार इन पाच वर्षों में अमेठी में 255 सडकों के माध्यम से 530 किलोमीटर की सडकों का जाल पूरे जन्पद में बिचाया गया है आज अमेठी धन्य है कि 50 साल वो एक खांदान अमेठी में एक सैनिक स्कूल ला खोल पाया सैनिक स्कूल का तोहफा भाजपा का कारकरता नरेंद्र भाए के आशिरवाद से अमेठी लेकर आया मैं आज बाणी को विराम देने से पहले आप सब को याद दिलाना चाहती हूँ ये अवो अमेठी है जिसमें वर्षों तक गांदी खांदान ने कांग्रेस पार्टी ने रिष्टों का छलावा किया लड़कियों के उत्थान की बात की लेकिन जायज में जो सरकारी भूमी लड़कियों की सिक्षा के लिए अधिकरित थी उसको कांग्रेस के गांधी परिवार ने अपनी परिवार में सम्मिलित कर अपने लिए ओफिस बनाया दफ्तर बनाया अमेठी साक्षी है कि जिस मैडान पर आज हम सब उपस्थिट है वो मैडान गौरी गंज के किसानों से जमीन ली गई ये छल करकर कि किसानों को उनके परिवारों को नौकरी दी जाएगी कॉंग्रेस के इस परिवार ने किसानों की उन जमीनों को खुद अपनी फाउंडेशन में जब्त करके जब किसानों ने आवाज उठाई तो उनके खिलाफ कॉंग्रेस के स्वयम नेता कोट में चले गए कि किसानों को उनका धिकार ना मिले मैं जानती हूं कि कल भी कॉंग्रेस के वो नेता जगदीशपूर पधारने का प्रयास कर रहे हैं जिनको अमेठी ने वो 2019 में विदा कर दिया लेकिन हास्यास्पद है ये बात कि कल वो आएंगे रिष्टों की दुहाई देंगे राम का नाम भी कदाचित लेंगे लेकिन आज जगदीशपूर का बच्चा बच्चा जानता है कि जो राम के नाम के खिलाव कोट में दस्तावेज देता है वो जगदीशपूर में राम के नाम के मैदान पर कबजा करता है और भारतिय जनता पार्टी की सरकार उन गुंडों पर बुल्डोजर चला कर वो जमीन जन्ता के लिए जिक्त करती है यह वो भूमी है जिस पर लाल टोपी वाले आते हैं कहते हैं कि जाओ साथ साल से तपस्या कर रही है भारतिय जन्ता पाटी जाकर सांसद की पीट पर छुरा भोको आज लाल टोपी वालों से भी कहना चाहती हूँ कि आपका ये छलावा चल नहीं पाएगा जिसने इन कांधों पर सुरेन सिंग की अर्थी को उठाया है उसके सीने पर भी वार करोगे तो अमेठी का ये नागरिक 27 को पोलिंग बूत पर जाएगा कमल का बटन दबाएगा भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनाएगा आज प्रधान मंत्री जी आप पुना पधार कर अपने शब्दों से हम सब को धन्य कर रहे हैं ऐसी हम सब की अभिलाशा है अमेठी और सुल्तानपूर की टीम की ओर से आपका विशिष्ट अभिनंदन करते हुए हम सब की ओर से आपको प्रधान मंत्री किसान सम्मान योजना हो सैनिक स्कूल हो मेडिकल कॉलेज हो बाइपास हो या सत्तर हजार परिवारों को जीवन में पहली बार रोशनी देने का काम हो प्रधान मंत्री जी आपने गरीब के जीवन को रोशन किया आज वही गरीब इस मैदान में उपस्थित होकर आप से कह रहा है कि अमेठी है तयार एक बार फिर उत्तर प्रदेश में मोदी योगी की सरकार बोलो भारत माता की नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद मित्रो देश की आनवांसान माभारती के सच्चे सपूत भारत वर्ष के अत्यन्त जनप्रिय सच्ष्वी प्रदान मंतरी और भारत की जन्ता के गोरो वासा की करें स्रद्धे नरेंद्र मोदी जी से मैं निवेदल करता हूँ कि अपने आशिर वचन से हमको अभिसंचित करें माननी प्रदान मंतरी जी नमस्कार अमेठी और सुल्तानपुर के यहां के लोग जब प्यार देते हैं तो जम करके देते हैं आज भी मैं वही इसने वही अनुराग वही अपनापन अनुभव कर रहा हूँ और इसके लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ साथियों उत्तरपदेश में चुनाव के चार चरण पुरे हो चुके हैं चारो ही चरणों में लोगों ने एक जुट होकर बीजेपी को अपना आशिदवाद दिया है जो गोर परिवारवादी सोत्र है कि यूपी के लोग बट जाएंगे बिखर जाएंगे देश हित को भूल जाएंगे उत्तरपदेश के हितों को भूल जाएंगे अपने इलाकों के हितों को भूल जाएंगे उन सबके सारे गणीत उल्टे पड़ गए हैं उन्हें सच्चाई का पता दस मार्च को लग जाने वाला है भाई और इसलिए इस बार उत्तरपदेश रंगों वाली होली दस मार्च को ही मनाना शुरू कर देगा अमेठी सुल्तानपुर के लोग तो जानते ही है कि परिवार वादियों की हमेशा से ही ये दिक्कत रही है ये लोग जमीन हकिकत से इतना दूर है इतने आस्मान में है कि जमीन पर क्या चल रहा है इन्हें दिखाई नहीं देता है साथियों आज दशकों बार यूपी में ऐसा चुनाव हो रहा है जब कोई सरकार अपने किये विकास कारियों के आधार पर गरीबों के हित में किये गए कारियों के आधार पर आज आपसे वोट मांग रहा है वर्षों बाद ऐसा हुआ है जब यूपी की सरकार सुद्री हुई कानून ववस्ता पर वोट मांग रहा है वर्षों के बाद ऐसा हुआ है जब यूपी में दंगे रुके है अपरादियों की हिम्मत पस्त हुई है वर्षों बाद ऐसा हुआ है जब मुख्यमंत्री अपने परिवार को आगे बढ़ाने ब्रश्टा चार का अरोप ऐसी किसी भी मुसीबत को इस चुनाव के मैदान में जेल नहीं रहा है और वर्षों बाद ऐसा हुआ है जब गरीब मध्यमंबर खुद आगे आकर कह रहा है आएगी तो एंडी ये ही आएगी तो एंडी ये ही आएंगे तो योगी ही भाई और बैनों जो ये परिवारबादी लोग होते हैं वो सत्ता में इसलिए आना चाहते हैं ताकि अपनी और अपने परिवार की ताकत बढ़ा सके और राजा महराजा की तरह आप पर राज कर सके हमें किसी ताकत के लिए सत्ता नहीं चाहिए नहीं हमारी ताकत कोई बाहुवली या माफिया है हमारी ताकत उत्तर प्रदेश की जनता है उत्तर प्रदेश क्या गरीब हैं उत्तर प्रदेश की माताए बहने हैं वो आज देख रहा है कि कैसे बीते पांच सालों में भाजपा सरकार ने उसकी भलाई के लिए काम किया है वो जानता है कि हर सुख दुख में हमारी सरकार उनके साथ खड़ी रही है वो जानता है कि सरकार की योजनाओं का लाब देने में हम कभी भी न जाती देखते हैं न मजबब देखते हैं हम सिरब इमानदारी से जो भी गरीब है जो भी योजना का हकदार है उसकी आवशक्ता की पूर्ती का प्रयास करते हैं इसलिए आज यूपी के लोग भाजपा को दिल से इतना असिरवात दे रहे हैं भाई और बहनों आज का दिन 24 फरवरी मेरे जिवन का विशेस दिन है क्योंकि आज ही पी एम किसान सम्मान नीदी को तीन साल पूरे हुए है कि जब 2019 में हमने ये योजना शुरू की थी तो कई लोग अप्पाएं फैला रहे थे ब्रह्म फैला रहे थे कि ये तो 2019 के चुनाओं के पहले मोदी लाया है एक बार चुना हो जाएगा फिर मोदी बन कर देगा और कुछ हमारे विरोधी लोग है ना वो तो दिन राद इसको चला भी रहे थे लेकिन भाईयो बहनो हम जो काम करते हैं सोच समझ करके करते हैं इमानदारी से करते हैं और लोगों की बलाई के लिए करते हैं और आपने देखा चुनाव हो गया हम जीत भी गए लेकिन जो योजना शुरू की थी तिन साल से अनवरत इस योजना का पैसा सीधे किसानों के बैंक खातों में जा रहा है यहां अमेठी के किसानों को भी चार सो पचास करोर रुपिये साड़े चार सो करोर रुपिये से जादा इस योजना से सीधे मेरे किसानों के खाते में जमा हुए सुल्तानपुर के किसानों को भी चार सो तीस करोर रुपिये से जादा पी एम किसान योजना के मिले हैं यह योजना कितने ही किसानों का और खास करके मेरे चोटे किसान भाई बेनों का उनका यह संबल बनी है साथियों आज आपके बीच आया हूँ ते एक और बात भी बताना चाहता हूँ आज से बीच साल पहले 24 फरवरी की ही वो तारीक थी जब मैं पहली बार विधायक बना था पहली बार पहली बार जीवन में अचानक चुनाओ के मैदान में आना पड़ा था और राजकोड के लोगों ने मुझे आशिरवाद दिये और सेवा का ये सिलसिला शुरू हुआ मैंने जीवन में कभी सोचा नहीं था कि कभी मैं चुनावी दंगल में जाओंगा चुनावी राजलीती में जाओंगा जिस रास्ते पर जाने का मैंने कभी सोचा तक नहीं था उस रास्ते पर चलने के शुरूआत 24 फरवरी को हुई थी मैंने अपना पहला कदम बढ़ाया था जनता जनादन का सेवक बनकर उनके लिए काम करने का वो संकल्प हर दीन के साथ और शसक्त हुआ है यही सेवा भावना भारतिय जनता पार्टी की पहचान है और चुनावी दुनिया में आने के बाद जिस तरह यूपी ने मुझे अपना लिया मा गंगा ने मुझे पर जिस पकार से स्नेह वर्षा की आप लोगों ने मुझे गले लगाया इससे बड़ा जीवन में कोई सोभाग्य नहीं होता है आपका यसनेह आपका याशिरवाद मेरे जीवन की बहुत बड़ी पूझी है और पूझी के नाम पर आपका प्यारी तो यही एक मेरी अमानत है भाई और बेनो आज यूपी में आपको ऐसे परिवार खोजना मुश्किल होगा जिसकी हमारी सरकार ने सेवा भाव से सहायता ना की हो सो साल के इस सबसे बड़े संकट में यह कोरोना की महामारी पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है पूरी मानव जाथ दुनिया के हर कोने में इस महामारी ने क्या से क्या कर दिया लेकिन हिंदुस्तान में भाजपास सरकार ने सबकी मदद का प्रयास अभीरत जारी रखा आज यूपी के सोला करोड से जादा लोगों को वैक्सिन की पहली डोज मुप्तल लग चुकी है करीब करीब बारा करोड लोगों को दूसरी डोज भी मुप्तल लग गई है भाईयों बैनों आप मुझे बताएए आपको वैक्सिन का टीका लग गया टीका लग गया अब को लग गया आपको कोई पैसा देना पड़ा एक रुपिया भी आपकी जेब से खर्दा करना पड़ा टीका लगवाने के लिए रिस्वत देनी पड़ी आपको कोई तकलीफ भाईयों बैनों इतनी तेज़ी से वैक्सिनेशन हमारे देश में पहले कभी नहीं हुआ है इसी वैक्सिन ने कोरोना से लड़ने की ताकत हर एक नागरिक में बढ़ा दी है इसे के कारण आज दुकाने खुली हैं व्यापार खुला है स्कूल कॉलेज खुले हैं फैक्टरिया खुली हैं साथ यूँ इन परिवारबादियों का एक्सिन को लेकर जो रप्या रहा है वो भी पूरे उत्तरपदेश पूरे देश ने देखा है इन लोगों ने भारत में बनी वैक्सिन को बदनाम करने की बरपुर कोशिस की और यहां तक कह दिया आपको याद है ने यहां तक कह दिया यह बाजपा की वैक्सिन है यह तो बाजपा की वैक्सिन है और कुछ लोगों ने कहा यह तो बाजपा की वैक्सिन है हम नहीं लगाएंगे कोशिज यही थी उनका इरादा यही था कि लोग डर जाएं राजनिती का रंग लग जाएं और लोग वैक्सिन न लगवाएं और वैक्सिन न लगें कोरोना का हमला होता रहे लोग मुसीबत में फस्ते रहे और मोदी बदनाम होता रहे योगी बदनाम होता रहे तबाही होती रहे भाईयो बहनों क्या यह सोच अच्छी है क्या किसी का बुरा सोचना यह अच्छी बात है क्या क्या ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या इन्हों ने गुना किया है क किया नहीं किया है ऐसे कुनैगारों को आपका वोट मांगने का हक यह क्या लेकिन इन लोगों की इज़्जद ही इतनी जमीन पर पहुंच गई है इन की क्रेडिबिलिटी इतनी खराब है कि खूद इनकी पार्टी के लोगों ने भी इनके कायर करता हो ने भी उनकी बात नहीं सुनी और वैक्सिन लगवादी कि परिवारवादी बहकाते रहे लेकिन उनके काईर करतां उने भी रिजिस्ट्रेशन करवाया और उन्हें भी कोरोना वैक्सिन की डोज लेली साथियों भारत ने जिस तरह कि दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन कारकम चलाया उस पर हर भारतिय को गर्व है पहले दिन से यह भ्यान नियमों के अनुसार चला डिसिप्रिन से चला कोई बगदर नहीं कोई ब्लैक मार्केटिंग नहीं कोई मेरा तेरा नहीं सब कुछ नियम से हुआ इतने बड़े देश में जब कोरोना के कारां मुसीबते सामने खड़ी हो फिर भी सारा काम डिसिप्रिन से चले यह हिंदुस्तान के लिए सरूंचा करने की घटना है भाईयों बात बड़ी बात है और आप खुद भी गवा है कि जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो मोदी खुद दोड़कर सबसे पहले बैक्सिन लगवाने के लिए नहीं पहुचा हमने पहले स्वास्त सेवाओं से जुड़े लोगों को सफाई कर्मचारियों को बुजुर्गों को गंबीर बिमारी से ग्रसीत लोगों को वैक्सिन लगवाने का मोका दिया ये परिवारवादी सरकार में होते तो सारी लाइने तोड़कर खुद सबसे पहले वैक्सिन लगवाते हैं आप ये भी देखिए मैंने भी वैक्सिन तब लगवाई जब नियम से मेरा नमबर आया आप सब को मालू होगा अब मेरी मां 100 साल की उमर है उन्होंने भी लाइन नहीं तोड़ी उन्होंने भी जब उनका नमबर आया नियम से तब वैक्सिन लगवाई इतना ही नहीं अभी बूश्चा डोज तीसरे डोज की चर्चा चल देगी है मेरी माने नहीं लगवाया क्योंकि उमर सो साल है लेकिन कोई और बिमारी नहीं होने के कारण उनका नंबर नहीं लगता है तो उन्होंने नहीं लगवाई कानुन नियमों का पालन प्रधान मंत्री भी करता है प्रधान मंत्री की सो साल की उमर की मा भी करती है यह परिवारबादी होते तो पहले खुद का वैक्सिनेशन होता और सामान्य लोग पीछे रह जाते साथियों यूपी के पंदरा करोड लाभारतियों को इस मुश्किल समय में मुप्त राशन का डबल बेनिफिट मिल रहा है यूपी के एक करोड 65 लाख गरीब परिवारों को हमारी सरकार ने मुप्त गैस कनेक्शन दिया है यूपी के 34 लाख गरीब परिवारों को हमारी सरकार ने पक्का घर बना करके दिया है और यह जो गर मिल रहा है ने वो भी हमारा आग्रह है वो मकान का माली का नाहग उस परिवार की महिला के नाम पर हो महिलाओं को उसका हक मिले यूपी की लाखों बहने बीते पांच साल में अपने घर की मालकिन हो गई है लखपती हो गई है साथियों बाजपा सरकार की स्वामित्व योजना की वज़़ से आज यूपी के गाओं में लाबार्थियों को एक बहुत बड़ा वर्ग जिनको लगातार उनके हक का चीज़ें सामने से उनके घर पे पहुंच रही है ये वो वर्ग है जिसको पहले की सरकारों के समय अपने घर अपनी जमीन पर कबजे की चिंता आए दिन सताती थी अब हम ऐसी व्यवस्ता कर रहे हैं कि कोई भूमापिया कभी आपका घर और आपकी जमीन को छूबी नहीं सकेगा ये व्यवस्ता हम कर रहे हैं हम आपके घर आपकी जमीन का पक्का कानूनी दस्तावेश टिकनोलोजी की मदद से तैयार करके आपको गरोनी दे रहे हैं पी-एम स्वामित प्योजना के ताथ यूपी के लाखों गरामिनों को गरोनी दे जा चुकी है और आगे भी काम चल रहा है बाकी गावों में भी ड्रोन के माध्यम से ये काम ये आचार चहींता के कारान अपसर जना दूसरे कामों में इलेक्शन कमिशन की सेवा में है लेकिन जैसे ही चुनाव का काम पूरा होगा धना धन ये काम फिर से शुरू हो जाएगा बाई और भेनों आज अमेठी के लोगों के सामने सुल्तानपूर के लोगों के सामने मैं ऐसे दो विशों की भी तर्टा करूंगा जिसके हमारे देश के नागरिक हमारे उत्तरपूर देश के नागरिक हमारे सुल्तानपूर अमेठी के नागरिक इसके भुक्त भोगी रहे हैं परेशानिया जेली हैं ये विशा है और वो देश के सामने लोकतंत्र के सामने बहुत बड़ी चुनोती हैं और मैं चाहूंगा कि मेरे जो नवजवान है वो मेरी इस बात पर गौर करें उस पर जरूर ध्यान दें साथियों ये विशा है पहला वोट बैंक की पॉलिटिक्स और दूसरा परिवार वादी राजनीती जब मैं दो विशोय की चर्चा करता हूं तो ये परिवार वादी लोग मुँपर ताले लगा देते हैं और उनके जो इकोसिस्टिम है न वो भी बात को उलट करके दूसरी दिशा में ले जाती है आप देखिएगा ये लोग कभी इसका जवाब नहीं देतें क्योंकि इनके दिल में खोट है साथियों वोट बैंक की पॉलिटिक्स और परिवार वादी राजनीती दोनों ने देश का बहुत ज़्यादा नुक्सान किया है जब आप वोट बैंक की पॉलिटिक्स करते हैं किसी का तुष्टी करन करते हैं तो इसका सीधा मतलब ये होता है कि समाज के एक बड़े वर्ट से आप विकास का हग छीन रहे हैं जब आप परिवार वादी राजनीती करते हैं तो इसका सीधा मतलब ये होता है कि आप किसी साधारण व्यक्ति से आगे बढ़ने का अधिकार छीन रहे हैं साथियों एक समय था जब इन नेताओं ने वोट बैंक पुलिटिक्स को तुष्टी करण को बढ़ावा दिया उसे खाथ पानी दिया कि आज वोट बैंक की इसी पुलिटिक्स ने तुष्टी करण की इसी राजनीती ने इन नेताओं को इन राजनीतिक दलों को अपना बंदक बना दिया है बंदक बना दिया है अब वोट बैंक की पॉलिटिक्सी इंदलों की नेताओं की मजबूरी बन गई है इसलिए आज भी उनका हर फैसला इसी वोट बैंक की पॉलिटिक्स के हिसाब से ही होता है इस फैसला अगर देश हित के खिलाब हो तो भी ये नेता उस फैसले को लेने में जराबी हिचकते नहीं है उनको देश की नहीं वोट बैंक की चिंता रहती है और इसलिए आप लोग देखते हैं कि लोग हमारी सेनाओं का अपमान करते हैं हमारे पुलिस फोर्सिस का अपमान करते हैं उनके मनोबल को तोड़ने की बाते करते हैं क्योंकि ऐसी बाते करने से उनकी वोट बैंक को खुशी होती है इसी सोच की वज़े से ये लोग हमारे सम्विधान की परवा नहीं करते हैं देश की सम्विधानिक संसाओं पर सवाल खड़े करते हैं अभी आपने देखा है 56 यहां कड़ा छोटा नहीं है 56 निर्दोस लोगों को कुछी मिनिटों में अलग अलग जगा पर बम धमाके करके 56 लोगों को मार दिया गया था सेंक्ड़ों लोगों को अपाहीच कर दिया था ऐसा भैंकर मानवता के खिलाब कृत्य करने वाले आतंकबादियों को 38 आतंकबादियों को गुजराज की अदालत ने फांसी की सजा सुनाई है अब मैं देख रहा हूं मैंने कहा कि अदालत ने फांसी की सजा सुनाई है आप सब तालिया बजाने लग गए आपको अच्छा लगा की नहीं लगा नियाई मिला उससे आपको संदोज हुआ अग नहीं हुआ आपको नियाई में विस्वाथ है की नहीं है लेकिन आप देखिए मानवता के दुश्मनों को फांसी हो गई लेकिन बोट बेंग के डर से बोट बेंग खिसक जाएगी तो क्या होगा इन पार्टियों ने अदालत के फैसले का स्वागत करने की भी हिम्मत नहीं दिखाई उनके मुँपे ताले लग गए है भाईयो जो लोग गुनेगार सित हो चुके हैं उनके लिए भी अगर रहम नजर रखते हैं क्या ऐसे लोगों को राजनीती में सत्ता में आने का हख है क्या ऐसे लोगों को बाहर करना चाहिए नहीं करना चाहिए भाईयो बेनो जहां तक दूसरी बात है परिवारवादी राजनीती की तो उससे भी देश का बहुत दुक्षान होता है परिवारवादी राजनीती में पार्टी का अध्यक्ष परिवार का होता है पार्टी के सभी महत्वपुन पदों पर परिवार के लोगी जम करके बैटे होते हैं महत्वपुन पदों पर दावेदारी भी उसी परिवार के सदश्यों की होती है पार्टी में कोई आंत्रिक लोगतंत्र नहीं होता पीता के बाद बेटा फिर बेटे के बाद बेटा या बेटी बहू उनी लोगों को पदपर रहने का हक मिल जाता है ये परिवारवादी पार्टियां यही पहले पक्का कर लेती है इन पार्टियों में जो परिवार को समर्पित होता है उसी को वहाँ कुछ अवसर मिलता है उनके लिए सम्मिदान सुप्रिम नहीं होता है परिवार का सुप्रिमों ही सुप्रिम होता है वहाँ वो खुद के लिए कुछ नहीं कर पाता देश के लिए कुछ नहीं कर पाता उसको तो सिर्फ और तरफ परिवार के हित में ही काम करना होता है ऐसी परिवारवादी पार्टियों में कार्य करता के लिए स्पष्ट संदेश होता है मैंनत आप करिए फल हम खाएंगे साथियों इन गोर परिवारवादियों ने सरकार चलाने का भी एक बहुत बड़ा फिक्स फॉर्मिला बना रखा है ये लोग अलग अलग जीलों से मंत्री मंत्री तो बना लेते हैं अपने वोट बेंक के हिसाब से मंत्री भी ले आते हैं लेकिन उन मंत्रियों के पास कोई अधिकार नहीं होता है वो क्या करते हैं अपने परिवार के लोग जो चुनाव जीत करके नहीं आये हैं जो समीदान की वेवस्ता में नहीं है उनको इलाके बांड देते हैं बतिजो को कहते हैं ये दोई जिले तुमारे बांजे को कहते हैं ये दिजो जिले तुमारे बेहन को कहते हैं एक जिला तुम्हारा और अपसरों को भी मालूम होता है जो मंत्री बनाए है वो तो नाम के है असली मंत्री तो परिवार में जिन को बनाया है सब कुछ उसी को यह सूपर मिनिस्टर मिनिस्टर के उपर सूपर मिनिस्टर वो परिवार का होता है फिर जो विभाग होते हैं खनन का काम बांजा देखेगा हेल्थ का काम बतीजा देखेगा विभागों को भी परिवार के सुपर मिनिस्टर को बार दिया जाता है और इसलिए नीचे सरकारी तंत्र को भी मालूम होता है कोई काम बाम करने की जरूत नहीं है जनता का बला करने की जरूत नहीं है बजिस सुपर मिनिस्टर को समालो अपना सियार ठीक रहेगा अच्छा अच्छा पोस्टिंग मिलता रहेगा और इसलिए सरकारी तंत्र भी लोग सरकार में सुपर मिनिस्टर के नाते सारा कभजा करके बैठ जाते हैं चोरी छिपी से फाइल ये भी तब तक क्लियर नहीं होती है जब तक कि सूपर मिनिस्टर ने हांड कहा हो यानि मंत्री कोई भी हो लेकिन परिवार का सदस्य ही उस मंत्रा लएके ओ चलाता है उसी के काम से बात आगे बनती है भाईयों बैनों क्या ये लोग तंत्र के लिए सम्विधान के लिए सामान ने मानवी की आवशक्ताओं की फूरती के लिए ये रास्ता उचीत है गया भाईयों बैनों और इस सब परिस्टिति में वहां के थिकारियों को परिवार का सदस्य ही कंट्रोल करता है ट्रांसपर पोस्टिंग भी वो सूपर मिनिस्टर कहेगा तब ही होगी जो अधाओं के बाहर बैटा हुआ है भाईयों बैनों वही सुप्रिम होता है परिवार की इच्छा आदेश वही सुप्रिम इसलिए परिवारवादी पार्टियां डगर डगर पर संबीधान का अप्पान करती है संबीधान को नकार देती है साथियों परिवारवादी पार्टियां अगर सबसे जादा नुक्सान करती है तो वो है हमारी यूवा प्रतिभा का यूवा टेलेंट का जबकि आप देखेंगे बाजपा में आज कोई अद्धिक्ष है कल कोई और अद्धिक्ष बन जाता है आज कोई एक भूमी का निभा रहा है कल कोई और वही भूमी का निभा सकता है भाजपा पीता एंड संस्की प्राइवेट पार्टी नहीं है और ना ही कभी हो सकती है भाजपा में कौन किस परिवार का है इसका कोई महत्व नहीं है हमारे हां कारेकरता का परिवार नहीं उसकी कर्मता उसका समर्पान जनता के लिए सेवा करने का भाव उसी को हम ध्यान में रख करके हम पार्टी का विस्तार और विकास करते हैं और आप जनसंग के जमाने से इसे देख सकते हैं हमारे हां हमने इसी लोकतांत्रिक प्रंपरा को आज भी हम जीते हैं और आगे भी जिने का वादा करते हैं भाई यो बेहनों भारतिये जनता पार्टी को जन्व हुए करीब चार दसक हो गए इन चार दसक में आप देखिए हमारे हां पार्टी अद्यक्षा सभी पार्टी अलग-अलग बने अलग-अलग इलाके के बने हैं कोई किसी परिवार के प्रभाव में हमारा अद्यक्षा नहीं बना है जबकि पीछले चार प्रशक पाथ दसकों में हमने कॉंग्रेस पार्टी में करीब करीब एक ही परिवार का अद्यक्ष देखा है साथियों आजादी की लड़ाई के समाएं कॉंग्रेस में कम अधिक भात्रा में लोग तंत्र बचे हुए थे जब बड़े-बड़े स्टॉलबर लीडर हुआ करते थे तब वहां अधिक्ष बदले जाते थे वहां लोग तंत्र बचा हुआ था लेकिन कॉंग्रेस में आजादी के बाद जो दिक्कत आना शुरू हुई जब एक ही परिवार ने पार्टी पर कब्जा शुरू कर दिया कॉंग्रेस की देखा देखी पूरे देश में बहुत सारी पार्टियां ये कॉंग्रेस को देख करके शिख गई और पूरे लोग तंत्र को दिमक की तरह बहुत बड़ा नुक्षान कर दिया यहाँ यूपी में भी गोर्थ परिवार वादियों ने कॉंग्रेस कल्चर को ही खुच देख पुरा का पुरा उतार लिया है उसी रंग में रंग हैं बीते कई दसकों से कॉंग्रेस हो या समाजवादी पार्टी एक ही परिवार की मंदख बनी हुई है साथियों परिवार वादी पार्टियों का एक बहुत बड़ा नुक्षान ये भी है कि जब परिवार के लोग कोई गल्टी करते हैं बुरा काम करते हैं ब्रस्ताचार करते हैं तो परिवार की एकोसिस्टीम ही उनको बचाने में काम में लग जाती है उनको कोई सुधारने के लिए भी काम नहीं करता है उनको समालने का काम होता है आखिर जिन पर ब्रस्टाचार का अरोब लगा है वो भी परिवार के सदस्य से होते हैं इसलिए कोछ कुछ दिन कर सकता है और कारिवाई करनी है तो पारिवारी रिष्टे फैंसरों के आड़े आते हैं बरस्ता चार अगर परिवार का सदश्य कर रहा हो तो उसे चुप चाप स्विकार कर लिया जाता है उसके बाद यही प्रस्ताचार उस पार्टी का उस सरकार का रोजमरा का व्यावार बन जाता है इसे भी देश का बहुत नुक्षान होता है इसी ने उत्तर प्रदेश का भी दसकों तक बहुत नुक्षान किया है इसलिए यूपी के लोगों को वोट बैंक की पॉलिटिक्स करने वालों से परिवारबाद की राजनीती करने वालों से बहुत सतरक रहने के जरूरत है और मैंने नौजवान आपको जादा सतरक रहने की जरूरत है और अमेठी के लोग तो जानते ही हैं कि ये लोग किसी के नहीं होते हैं आपने जिने बर्सों तक सर आँखों पे बिठाया सम्मान दिया और जैसे ही आपने उनको बगाया तो उन्होंने केरल में जाकर आपकी ही पुद्धी को कोचने की शुरूबात कर दी आपकी समझ पर ही सवाल उठाने लगे भायों और बैनों विरोध और अवरोध जिनकी राजनीती हैं वो ये करते ही रहेंगे हम विकास की नीती उस पर तेज गती से चलते रहेंगे बीते पांच साल में अमेठी में ही पी एम आवास योजना के साथ हजार से ज़्यादा घर बना कर गरीबों को दिये गए हैं बीते पांच साल में अमेठी में करीब करीब दो लाग साथ जिसे हमारी उत्तरपुदेश की बेटियों ने इजजदगर नाम दिया है दो लाग साथ बनवाए हैं यह हमारी सरकार है जिसने अमेठी में मेडिकल कॉलेज का अंदिरमान शुरू करवाया है यह हमारी सरकार है जिसने पुलिस लाइन सिक्रुद की है गौरी गंज और जगदिशपुर में पुलिस फायर स्टेशन सिक्रुद किया है गौर परिवार वादियों ने यहां की राइफल फैक्टरी का क्या हाल बना रखा था यह भी अमेठी के लोग जानते हैं हमारी सरकार ने यह सुनिशित किया है कि अमेठी की फैक्टरी में बनी एक के दो सो तीन आदोनिक राइफल देश की सुरक्षा बढ़ाएगी पूरे अमेठी का नाम रोशन करेगी यह काम पहले भी हो सकते थे लेकिन परिवार वादियों के अपने स्वार्थ से फुर्सत मिलेगी तभी तो आप लोगों के बारे में सोचेंगे साथियों योगी जी सरकार ने अमेठी और सुल्तानपुर को पुर्वाण चल एक्ष्प्रिस में से भी जूड़ा है आपका लखनव और दिल्ली का सफर भी आसान हो गया है यहां के किसानों और पसुपालों को का दूद, फाल, सब्ची, तेजी से बड़े बाजारों तक पहुंचने का रास्ता बना है अब हम इसके इद्गित बहुत बड़ा आउद्यों की गलियारा भी बनाने वाले हैं इससे रोजगार, स्वारोजगार के अने को अफसर यहां खुलने वाले हैं साथियों, यह जितनी भी योजनाव पर योजनाव पर डबल इंजिन की सरकार काम कर रही है वो तभी पूरी हो सकती है, जब यहां कानून का राज होगा उत्तर प्रदेश का कोई भी मत दाता, यहां ऐसी सरकार नहीं चाहता जो यूपी के संकल्पों के सामने रोड़ा बन करके खड़ी हो जाए और आप ध्यान रखिए, आज हमारी योजनाव से गरीबों को जो लाब मिल रहा है यह गोर परिवारवादी उन योजनाओं को या तो अपने चाहतों की तो यह बंडरबाट करेंगे या तो उसको ताले लगा देंगे केंद्र की योजनाए यूपी में लागू ना हो क्या ऐसे दिन आप उत्तर प्रदेश में चाहते हैं डबल इंजीन सरकार का डबल बेनिफेट मिलते ही रहना चाहिए यह हमारा संकल्प है इसलिए आपको बारी संक्या में भाजपा के पक्ष में बोट डालना है अपना दल हमारा साथी दल है निशाज पार्टी हमारा साथी दल है उनके उम्मिद्वारों को भी जिताना है आप साथ इतनी बड़ी तादाद में हमें आशिरवात देने आए मैं देख रहा हूँ दूर दूर तक लोग खड़े है मैं आपका बहुत पताबारी हूँ मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की हारत सभी उम्मिद्वारों से मेरा अगरे आगे आजाएं और हमारे दोनों सामसद आगे आजाएं की फिर से नहीं है योगी मैं आजाएं गर वाज राएं झाल झाल